नमस्कार, मैं R K Saxena, mastermind coaching Rewa, Madhya Pradesh. और आज का हमारा ये वीडियो प्राथमिक शिक्षक भर्ती मामले से संबंधित है। तो जैसा हमको जानकारी है कि जो प्राथमिक शिक्षक के लिए जो पात्रता परीक्षा आयोजित की गई थी 2018 की, तो उसमें एक साफ रूप से एक शर्त थी कि ऐसे सभी लोग जो डीएलएड किए हों उन्हें ही इसमें पात्रता दी गई थी। लेकिन आगे चल कर के ये देखिए, एन सी टी ई द्वारा जो है 26 अगस्त 2018 को एक अधिसूचना जारी की गई और उस अधिसूचना में ऐसे व्यक्तियों को भी पात्र माना गया जो बीएड किए हुए हैं और व्यापक पैमाने पर ऐसे बीएड धारी की प्राथमिक शिक्षक पद पर नियुक्ति कर दी गई। तो इसको चुनौती दी गई है। इसको चुनौती जो है वो मुख्य रूप से आपके जो डीएलएड है, ऐसे अभ्यर्थियों ने चुनौती दी कि इस तरह का जो किया गया है ये न्याय हित में नहीं है, तो इसी को चुनौती दी गई है। और मध्य प्रदेश हाई कोर्ट में ये मामला चल रहा है। हाई कोर्ट द्वारा ये चुनौती को जो है एक्सेप्ट किया गया है और शासन से इसके संबंध में जवाब मांगा जा रहा है। तो एक प्रकार से अगर हम देखें तो अगर हाई कोर्ट का पक्ष ये चुनौतीकर्ता के पक्ष में जाता है तो बहुत सारे ऐसे प्राथमिक शिक्षक जो डीएड न होकर के बीएड किए हुए हैं और उनकी नियुक्ति हो गई है, तो इनकी नियुक्ति जो है वो खतरे में पड़ सकती है। यद्यपि जो आपका एनसीटीई है उसने जो 26 अगस्त 2018 को जो अधिसूचना जारी की है उसमें एक शर्त रखी है कि ऐसे बीएड डिग्रीधारी जिनकी प्राथमिक शिक्षक पद पर नियुक्ति कर दी गई है तो उन्हें नियुक्ति से दो वर्ष के अंदर एक ब्रिज कोर्स जो है वो करना होगा। तो इसी को चुनौती दी गई है। डीएड जो है अभ्यर्थी, क्योंकि उनकी नियुक्ति नहीं हो पाई है, जबकि वर्ग तीन जो जिसको हम वर्ग तीन बोलते हैं, पात्रता शिक्षक पात्रता परीक्षा के तहत ये स्पष्ट शर्त थी कि ऐसे अभ्यर्थी ही प्राथमिक शिक्षक के लिए पात्र होंगे जिन्होंने डीएलएड किया हुआ है। लेकिन ऐसी अधिसूचना जारी की गई, इसी अधिसूचना को जो है वो चुनौती दी गई है और सरकार को जवाब देने के लिए कहा गया है। तो इसकी देखिए अगली सुनवाई जो रखी गई है वो 15 दिसंबर 2023 को इसकी अगली सुनवाई होगी और निसंदेह रूप से ये मामला काफ़ी महत्वपूर्ण हो गया है उन शिक्षकों के लिए जो बीएड डिग्रीधारी हैं और प्राथमिक शिक्षक में उनकी भर्ती हुई है। तो खतरे में भी पड़ सकती है उनकी भर्ती, क्योंकि न्यायालय का पक्ष अगर चुनौतीकर्ता के पक्ष में गया तो ऐसे अभ्यर्थी बाहर होंगे और उनके स्थान पर जो है वो जो डीएलएड किए हुए हैं ऐसे अभ्यर्थियों को प्राथमिक शिक्षक बनाया जाएगा। तो बहुत महत्वपूर्ण न्यूज़ है, इसको अधिक से अधिक शेयर करें ताकि हर लोगों तक पहुंच सके। इसमें एक चीज़ और आई है कि बीएड जो डिग्रीधारी हैं, जो प्राथमिक शिक्षक पद पर नियुक्त हुए हैं, उन्होंने भी जो है इस मामले में दखल दी है। और देखते हैं अब अगली तारीख पंद्रह दिसंबर है 2023, तो इस तारीख को जो है वो क्या होता है। तो जी हाँ, पूरा मामला आप समझ गए होंगे कि एक अधिसूचना के तहत जो है वो पात्रता परीक्षा 2018 में प्राथमिक शिक्षक की भर्ती बीएड डिग्री धारों से भी की गई है, जो कि इसी बात को जो है वो हाई कोर्ट में जो डीएलएड डिग्री धारक हैं उन्होंने चुनौती दी है कि एक प्रकार से नियम विरुद्ध कार्य हुआ है और इस तरह से बीएड डिग्रीधारियों को नियुक्ति करना जो है वो गैर कानूनी है, उचित नहीं है, न्याय हित में नहीं है। तो समझ गए होंगे आप, आज की ही न्यूज़ है। आज आपकी 22 दिसंबर 2023 है। तो न्यायालय में हाई कोर्ट मामला चल रहा है और अगली सुनवाई जो है वो 15 दिसंबर को होगी। चलिए अगले अपडेट में जो भी ऐसे संबंधित हैं, अगर आपने ये वीडियो, आपने ये चैनल अब सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि इस संबंध में मैं जो भी अपडेट आता है वो देता रहूँगा। 15 दिसंबर को न्यायालय में मध्य प्रदेश हाई कोर्ट में जो है इसकी सुनवाई है, सरकार को जवाब पेश करना है। चलिए अगले वीडियो में फिर मिलते हैं। नमस्कार, धन्यवाद।